जैसे उसंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरी स्पांडे, आज आप मकर रासी वालों के लिए बहुत ही आवस्यक विशाय लेकर के आ रहा हूं, आया हुआ हूँ और ये आवस्यक विशाय आपको एक दिन पहले मैं आपको प्रदान कर रहा हूं, जिसका आप पुरा-पुरा पायदा उठा सके, देखे मित्रों, दो सितंबर दो हजार चौबिस को अमावस्या है, यूँ तो अमावस्या खास ही होती है, लेकिन जब अमावस्या करकर या सिं अमावस्या हो जाती है, और इस बार सिंग रासी की अमावस्या है मित्रों, तो ये जो अमावस्या है, ये बहुत ही इस्पेसल अमावस्या है, और आपके कई प्रकार के कष्ट दूर करने वाली अमावस्या है, और सबसे बड़ी बात कि अमावस्या, सनी, अमावस्या को सन इस वीडियो में आप सबी लोग बने रहिए और इस वीडियो को देखिए धियान से और सुनिये पूरा वीडियो ज्यादा लंबा नहीं रखने का प्रयास करूंगा छोटे मैं समझाऊंगा टीक है वीडियो शुरू करने से पहले तो आवस्चे सुचना पहली ये कि ये हैं अपनी कुणली दिखवाना चाहते हैं तो आप मेरे वाट्सप नंबर पर मैसेश करें मेरा वाट्सप नंबर है 8540096730 ये नंबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देदूंगा तो चलिए मित्रों सुरुवाद करते हैं दिखे मित्रों आपने कई घरों में देखा होगा कि अमावस्या के दिन घर में कलह कलेश होता है ये भी एक पित्री दोस का सूचक होता है ठीक है अमावस्या के दिन घर के सदस्यों के मन में सांती नहीं रहती है दूसरी बात ही है ये अमावस्या तीन प्रकार के लोगों के लिए खास है सबसे पहली बात तो ये कि ज इकम नहीं हो रही है और जिनके उपर कर्ज का बोज बढ़ गया है और दूसरे वो जिनको संतान नहीं हो रही है ठीक है जिनकी संतान नहीं हो पा रही है और तीसरे वो जिनका अपना मकान नहीं बन पा रहा है ये तीन प्रकार के लोगों के लिए ये अमावस्या बहुत ही ख सांते ही चोछिड़ापण की भावना रहती है तो इस अउसर पर आप ये उपाय करके अपनी समस्या से मुक्ति पासकते हैं और यह जो तीनों का तीनों जो मैंने फाइदा बताए ना इन फायदों के रास्ते आपके खुल सकते हैं, इंकम के रास्ते खुल सकते हैं, संतान प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं, और अपना घर बनाने का सपना भी पूरा होने का रास्ता खुल सकता है, और कर्ज उतारने का भी रास्ता खुल सकता है, तो आता हूं मैं अब टॉपि करते हैं वो आप पुजापाट कीजिए अब आपको क्या करना है कि थोड़े से काला तिल लेना है सुखा काला तिल लेकर के सिवजी के मंदरे में चले जाईए और सिवलिंग पर चढ़ा दीजिए सुखा काला तिल जल्म मिला के नहीं चढ़ाना है सुखा काला तिल से उसे आपका जो सबसे खास दुख होगा तकलीफ होगा एक या दो या तिन उसकी प्रार्थना आप कर लीजेगा जरूर सुनवाई होगी निशित रूप से सुनवाई होगी और उस दिन अमा अवस्या के दिन सुबह में सूरी भगवान को आपको जल देना है कैसे एक लोट पूर्ण काम आपको करने है मित्रों और उसके पश्चात साम को अपने पूजा घर में पूजा अस्थल पर सुद्ध घी का दीपक आपको जलाना है और सभी देवी देवताओं को दिखाना है और सभी का असिरवाद लेना है तो ये अमा आवस्या आपके लिए बहुत खास बन जाएगी और आपके मनो कामनाओं को पूरा करने वाली बन जाएगी और आप जो है कि आपके तरक्की के रास्ते खुल जाएंगे ठीक है मित्रों तूमीद करता हूँ आप सभी लोग समझ गए होंगे मैं चलता हूँ लेकिन जाते जाते एक बार फिर से कहते हूँ कि य मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा तो मित्रों में चलता हूँ मुझे आग्या दीजिए जय सिव संकर